हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ऑल इंडिया जॉब। आज हम बात करेंगे Central Board of Secondary Education of class 10th and 12th के स्टूडेंट्स के लिए, जो कि सेशन 2021 और 2022 के हैं। आज CBSE ने एक न्यू नोटिफिकेशन जारी की है, जिसमें उन्होंने बताया है कि टर्म 1 और टर्म 2 में इनके पेपर कंडक्ट होंगे। दो स्कीम्स में बांट दिया गया है और इन्होंने बताया है कि टर्म 1 में जो एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे वो नवंबर टू दिसंबर में होंगे और उनकी विंडो पीरियड होगा 4 to 8 weeks में इनके एग्ज़ाम्स कंडक्ट हो जाएंगे, जो कि मल्टीपल चॉइस होंगे। Most probably 50% of syllabus term 1 में आएगा और 50% सिलेबस टर्म 2 में आएगा। और जो क्वेश्चन पेपर होगा वो MCQs में आएगा टर्म 1 में, 1 मार्क फॉर ईच क्वेश्चन। और जो मार्क्स होंगे टर्म 1 के वो कंट्रीब्यूट किए जाएंगे फाइनल एग्जामिनेशन के स्कोर में। अब हम बात करते हैं टर्म 2 की। टर्म 2 में आपका फाइनल एग्जामिनेशन होगा जो कि आपका मार्च टू अप्रैल 2022 में कंडक्ट होगा और इसका ड्यूरेशन होगी 2 आवर। और ये मोस्ट प्रोबेबली इसमें आपको long answer type question, short answer type question, situation based question, case based question आएंगे। और टर्म 2 के एग्जामिनेशन भी कंट्रीब्यूट किए जाएंगे आपके फाइनल एग्जामिनेशन में। मतलब कि टर्म 1 और टर्म 2 दोनों की एग्जामिनेशन के मार्क्स को मिला के आपकी फाइनल मार्कशीट बनेगी। आगे हम बात करते हैं कुछ असेसमेंट्स की और कुछ सिचुएशंस की जो कि CBSE ने रखी है। जैसे कि फर्स्ट सिचुएशन है, अगर इन केस कोविड पेंडेमिक बढ़ जाता है तो ये क्या करेंगे, बोर्ड्स जो भी कंडक्ट होंगे टर्म 1 के और टर्म 2 के वो स्कूल सेंटर में ही होंगे अगर कोविड नहीं बढ़ा तो। और अगर ये बढ़ जाता है, अगर ये नवंबर टू दिसंबर में बढ़ जाता है तो फिर ये MCQ based जो क्वेश्चन है उसी के लेके चलेंगे और टर्म 2 जो होगा इनका वो ये सेंटर मतलब स्कूल्स में सेंटर्स लगा के फिर ये कंडक्ट करेंगे। और अगर ये थर्ड सिचुएशन है कि अगर मार्च टू अप्रैल में अगर कोविड फिर से बढ़ जाता है तो ये क्या करेंगे, तो फिर ये जो फर्स्ट इन्होंने मतलब कि टर्म 1 होगा उसको देखते हुए ये आपकी रिपोर्ट कार्ड बनाएंगे और नेक्स्ट एग्जामिनेशन उसी के तहत कंडक्ट किए जाएंगे नहीं जाएंगे ये आपको तभी पता चलेगा। लास्ट सिचुएशन इन्होंने बताई है कि अगर कोविड पूरा साल वैसा एक जैसा रहा तो ये क्या करेंगे, टर्म 1 और टर्म 2 दोनों के एग्ज़ाम और practical, project work, theory based जो भी आपके क्वेश्चंस जो भी होगा, MCQs वगैरह, असेसमेंट्स, इंटरनल असेसमेंट्स, इन सबको देखते हुए ये 10th और 12th की मार्कशीट बनाएंगे और ये सब काम ऑनलाइन मोड से ही होगा। ये इन्फॉर्मेशन दी है Central Board of Secondary Education ने। और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thanks for watching the video. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Stay at home and stay safe.